मोरिंगा का जूस है कई रोगों के लिए रामबान जानिये कैसे कर सकते हैं खुद से जूस तयार जारखन में मोरिंगा को कई नामों से जाना जाता है जिसमें कई अवसध्य गुन पाए जाते हैं जिस करण इसे सिहत का खजाना माना जाता है गुमला जिले में मुरिंगा को सहजन जोकी सुट्टी के नाम से जानते हैं सहजन की पतिया फल, फुल, धंटल सभी में और सद्धी गुन पाए जाते हैं अमुमन लोग इसकी सबजी बना कर खाते हैं वहीं कई लोग सूप बना कर वा जूस बना कर भी पीते हैं वहीं इस्पेसली बहुत से लोग गर्मी के मौसम में इसकी पतियों से जूस बना कर पीते हैं, जो सिहत के लिए काफी लाबदायक मान जाता है, ऐसे खुद से त्यार कर सकते हैं जूस, सहसे पहले सहजन की पतियों को तोड़ कर सुखा लें, फिर मिक्सी या अपने सुईधा सपदाध हिखारी निर्मला सीनह से किन-किन रोगों के लिए हैरामबान मौरिंगा का जूस हुआ कब पीना चाहिए, विस्त्रित जानकारी नहीं की जुबाने है, तो मौरिंगा जूस जो है, यह सहत के लिए बहुत ही लाबदाई है, और यह कब जे, इसे रहा दिलाने के स जूस को मजबूत करने में भी मददगार है, इसके अलावा यह कोलिस्टोल को भी कम करता है, डायटीज को कंट्रोल में रखता है, और पुराना सी पुराना तुरकाब्जी है, उसमें भी यह बहुत ही लाबदा है, कि जूस, इसका जूस और सब्जी सुग एक लास पीने स कि जूस को काफी फायदा वोस्ता है, जूस को खाली पैकी की रान है, और यह खाली पैकी होना है,